आज दिन है शुक्रवार का दिनांक 23 सितंबर 2022 कृष्ण पक्ष हिंदू मास अश्विन तिती त्रेयो दशी नक्षत्र मगा रहेगा आज का योग है साध्य और कंड गर रहेगा आज के खास दिन पर सूर्य कन्या राशी में रहेंगे और चंद्र सिंग राशी में गोचर करेंगे आज का अभीजीत मोहरत सुभा 11 बचकर 49 मिनिट से दोपहर 12 बचकर 38 मिनिट तक रहेगा आज का राहुकाल रहेगा सुभा 10 बच कर 42 मिनिट से दोपहर 12 बच कर 13 मिनिट तक आज का दिशा शूल पश्चिम की तरफ रहेगा तो फिलहाल पश्चिम दिशा की और यात्रा टाल दे आज विशेश क्या है आज विशेश है त्रियोदशी शाद प्रदोश्परत तो चलिए अब आपको बताते हैं आज के महाउपाय के बारे में तो आज का महाउपाय है आज पशु पक्षियों को अन जल देने से विशेश लाब मिलेगा तो चलिए फ्रेंड्स अब बात करते हैं राशी फल की राशी फल में सबसे पहले बात करेंगे सबसे पहली राशी मेश यानि एरिस की मेश राशी वालो आज आप परिवार के साथ अच्छा समय गुजारेंगे किसी धार्मी के स्थल पर जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं सोशल मीडिया पर किसी खास दोस्त के साथ बातचीत होगी बच्चे छुट्टी का भरपूर फायदा उठाएंगे वरिश राशी वालो आज का दिन आपके लिए शुब रहेगा बहुत एक सुखों में व्रद्धी होगी कोई ओफिशियल मीटिंग होने के द्वारा अटेंड करेंगे खुद में सकारतमक फील करेंगे मिथुन राशी वालो आज का दिन आनंद में बीतेगा युवा वर्ग को किसी ओफिशियल टूर पर जाना पड़ सकता है प्रोपर्टी से जुड़े मसले दूर होंगे जीवन साती के साथ घरेलू सामान की खरीदारी के लिए मार्केट जा सकते हैं करक राशी वालों के लिए मिला जूल रहेगा परेवारिक मामलों में निड़ने सोच समझ कर ही लें किसी भी प्रकार के फिजूल खर्च करने से बचें नौकरी पेशा लोग काम को लेकर चिंतित रहेंगे सिंग राशी वाले आज सोच विचार में डूब रहेंगे नई भूमी खरीदने के बारे में विचार विमर्च कर सकते हैं परेवार में सुक समर्दी का आगमन होगा शाम को रिष्टिदारों का आना जाना लगा रहेगा कन्या राशी वालों धन के मामले में आज का दिन उत्तम नहीं है जल्दबाजी में कोई निवेश ना करें तो ही अच्छा होगा बैंक से लोन लेने के बारे में सोच सकते हैं पिता की सेहत अचानक खराब हो सकती है तुला राशी वालों आज का दिन धन लाप देने वाला रहेगा सोशल वर्क में वैस्तता बढ़ेगी परिवार के सदस्यों के बीच आपसी प्रेम भाव बढ़ेगा जीवन साथी के साथ किसी जरूरी सामान की खरीदारी कर सकते हैं वरेश्चिक राशी वालों काम से संबंदित आपको कोई शुब समाचार मिल सकता है जिससे मन आपका प्रसन रहेगा दामपत्य जीवन की बात करें तो किसी घलत फेहमी के कारण संबंधों में तनाव पैदा हो सकता है सेहत के मामले में दिन उतार चड़ाहो भरा रहेगा धनुराशी वालों व्यापारिक कारियों में कुछ बदलाव के स्थिती देखनी को मिल सकती है ओफिस के विबादों से दूर रहें आर्थिक स्थिती कमजोर रहेगी आपका कोई नजदी की दोस्त आप से मिलने घर आ सकता है मकर राशी वालों आज सोभाव में थोड़ा चेड़चड़ापन आ सकता है ओफिस के किसी प्रोजेक्ट को पूरा करनी में लगे रहेंगे निवेश संबंधी कारियों को सावधानी से करें प्रेम संबंधों में नजदी की आएंगी कुम्ब राशी वालों आज का दिन ठीक ठाक रहेगा महिलाएं घर के कामों में वैस्त रहेंगी बच्चे सोशल मीडिया पर ज्यादा समय बिताएंगे किसी सदस्य का नकारत्म करवय या घर का माहौल खराब कर सकता है मीन राशी वालों किसी खास व्यक्ति के साथ बिजनेस के बारे में फोन पर बात हो सकती है मिहिनत का उचित परिणा मिलेगा वीकेंड पर परिवार के साथ घूमने जा सकते हैं बच्चे खेलते समय सावधानी बरते हैं तो अच्छा रहेगा इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद